कि नमस्कार दोस्तों दप्लांट गुरू चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है आज की स्कड़ी में हम पौदों को स्पाइलर डिजैन किस तरह से बना सकते उसके बारे में बात करेंगे कि जो पौदे होते हैं जैसे मालफीजिया हो गया बॉक्सूड हो गया या गोल्डन सा अधर वराइटिंगों को स्कूल原 के सकते बारे में च battle करेंगे और देखेंगे कि किस तरह से इस को वैलडिंग करके किस तरह से इसको बनाए जाता है तो चलिए दोस्तों देखते हैं दोस्तों इस बार वीडियो डालने हम काफी समय लग गया मुझे को स्वास्त खराब था इसलिए मैं वीडियो नहीं डाल पाया लेकिन आप आपके बीच में हूँ आपने यदि चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि आप जैसे लोगों तक हमेशा हम जल्दी से जल्दी पहुँच सकें और उनको भी जानकारी दे सकें दोस्तों सबसे पहले हमें करना क्या है कि मालफीजिया का पौदा लेना है आप यह देख रहे हैं यह माल जूख जाता है इसलिए इसको कैसे बीजेन असा बना सकते हैं इसलिए इस पौदे का चैन करते हैं एक तो हो गया यह और दूसरा होगा इस पाइलर बनाने के लिए यह हम कोई वराइटी ऐसी लेते हैं जैसे गोल्डन साइप्रस ऐसी वराइटी आई उसको हम इस पाइलर पौट में लगाए इसको और चाओदा इंच के पौट में लगाने के बाद में इस पौदे को हमने यह वाला शेप दिया आप देखिए इस तरह से स्पाइलर सेप दिया हुआ है और इस शेप को बनाने के लिए हमको जो है आठ इंच गमले में जो पौदा है या 10 इंच की पौली बेग में जो पौदा है उसको 14 इंच के या 16 इंच के गमले में हम रखेंगे और इस तरह से बलेक गमला या आपके पास जो भी गमला उपलब दो उसमें आप इसको लगा लेंगे पौदे को गमले में लगा लेंगे और गमले म किस तरह से लगा सकते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हमने पहुदा को लगा लिया उसके बाद में हमें इस तरह से एक लोहे की सरीया लेना है इस तरह से लोहे की रॉड लेना है और रॉड को सबसे पहले जो है इसे डिजैन में देखेंगे कि एक सिंगल रॉड यहां से नीचे और यहले नहीं यह देखे यहां के आए बनात कर धिये ऊसके बाद में अब यहां देखिए कि यह जो है हमने 8 गाल लिए और तक यह से जब आ आए तक आप निशान कर लििजिए और इसके बाद में आएक-एक-डिशान इसके भी में करें तो एक इस तरह से आगे जाएगा और इधर मुड़ेगा तो चारो तरफ गुमा के इसमें वेल्डिंग किया है और उपर तक इसी तरह से उसके बाद में हमने क्या करा है इस वेल्ड को इस तरह से दो वायर लिये हैं जिसमें आप पतला थोड़ा सा भी वायर ले सकते हैं और यह वाला जो है चारेमें का सरीया है तो आप 4-0 म के सरी के साथ में एसी जो एट्व जो है यह एसी जो गई है ऐसे गुमा के यह यह यहां पर भी इस तरह से पार तक ले गए तो इस तरह से इसका भूना लें यह ने के बाद में हम पोदा इसमें प्लांट कर देंगे और इ करना है इस तरह सी इसको फिरो देना एक उसे चले जाना है तो आगे चल के क्या होगा कि यहां पर जो है इसका शेता की यह जो इस पाइलर शेप लेते चले आएगा और इसके बाद में जो है जैसे जो कुछ टेनी एसी होती होगी जो की यहां पर हुझ करने ज़रूत नहीं कई तो उसको मैं गटर तो इसपाइलर में जो जो पत्ते जो है जो टेनी आ ढंदर हम लिए वो तो इसमें अंधर चलिए किससे और जो भार रहे उसको इसतरा से इसकी कटकर देना इस का शेफ दिरे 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 एह लेते चले वेसे तो आप मालपीजिया से जो है बहुत सारी डिजैन बना सकते हैं आप हमारे चैनल पे इसमें देख सकते हैं कि हमने जो है ऑदो को आकार कैसे देते हैं इस तरह से एक वीडियो बना रखा जिसमें हमने हीरन हाथी और गोड़े जीराफ बनाया है जिसमें उसको दिखाया है किस तरह से उसको बना सकते हैं तो इस तरह से हम जो है इसका से लगातार बनाते रहेंगे तो कुछ दिनों में जो है आप एक साधारन से पोदे को जो है स्पाइलर की डिजैन आप बना सकते हैं और इसमें एक बार आपको सरफ यह डाचा बनाना है और यह जो डाचा बनने के बाद में यह हमेशा के लिए सेट हो जाएगा आपको महिने डेड़ महिने में एक बार जो है इस तरह से जो बारीक पत्तों की कटिंग करना है और यह शे साइप्रस में भी कर सकते हैं और इसी तरह से आप जो है बॉक्स हूट के पौदे में भी कर सकते हैं इस तरह से जो टैनिया नहीं निकलती है उसको हम कट करते चले आएंगे तो यह शेप आपका बहुत सुन्दर बना होगा का is और आपको जितनी इसके हाइट ले जाना है जैसे तीन इस पालर बता नाय चार बनाना है तो वाह तक ले जाके हैं फिर रम झोटे कर ये जैसए हम हइड ले जाएगे यह लोग दो पर इसके बात में यह ह्लने होद हैं तो इस तरह से जो है आप इस डिजैन को बना सकते है और मन चाहा आकार आप भी बना सकते हैं घर पे तो मुझे उम्मीद है कि आपको हमारे दिवारा दी गई जानकारी पसन आए होगी इसी तरह के यूनिक वीडियो के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहेगे दप्लांट गुरू पे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्र झाल बना सकते हैं